नमस्ते, मैं हूं acharya pratishtha. हम सब अपनी त्वचा की बहुत देखरेख करते हैं क्योंकि सभी ये चाहते हैं कि स्किन खूबसूरत दिखे, ग्लोइंग दिखे, स्किन पर कोई दाग धब्बे ना हो। और हम अपनी स्किन को एक्सफोलिएट करने के लिए ढेर सारे स्क्रब्स यूज़ करते हैं जो most of the time chemical based होते हैं। हमें ये समझना होगा कि हमारे इनर वर्ल्ड का आउटर वर्ल्ड से कनेक्शन हमारी पांच सेंसेस से तो होता है, लेकिन सिर्फ मुंह, नाक, कान और आँख, इन्हीं के थ्रू चीज़ें अंदर नहीं जाती हैं। हमारी त्वचा, हमारी स्किन जो हमारी फिफ्थ सेंस है, उसके थ्रू, उसके पोर्स के थ्रू भी हम इनर वर्ल्ड और आउटर वर्ल्ड को कनेक्ट करते हैं। और इस पर हम जो भी कुछ लगाते हैं वो सिर्फ हमारी त्वचा तक ही सीमित नहीं रहता, वो हमारे भीतर इफ़ेक्ट करता है। और सिर्फ हमारी स्किन के हेल्थ ही रिलेटेड नहीं होती उससे, हमारी ओवरऑल हेल्थ उससे रिलेटेड होती है। इसलिए जब आप बहुत ज़्यादा केमिकल्स अपनी त्वचा पर इस्तेमाल करते हैं तो वो आपके स्वास्थ्य के लिए नुकसानदायक होता है। पर ऐसे में क्या करें? ऐसे में आप नियमित रूप से योगाभ्यास करें, नियमित योग साधना करें, ऐसी क्रियाएं करें जो आपके ब्लड के सर्कुलेशन को अपवर्ड करें, साथ में कुछ फेशियल एक्सरसाइजेस करें और एक ऐसी चीज़ जो आपकी रसोई में छुपी हुई है उसका सेवन और उसका एप्लीकेशन, एक नेचुरल स्क्रब जिससे आप अपने फेशियल स्क्रब कर सकते हैं। वो स्क्रब क्या है ये मैं आज के एपिसोड में आपको अंत में बताऊंगी, इसलिए आप अंत तक हमारे साथ ज़रूर जुड़े रहें। उसके पहले ये समझना बहुत ज़रूरी है कि बैठे-बैठे ऐसी क्या फेशियल प्रैक्टिसेस आप कर सकते हैं जिससे ऊर्जा का संचार अपवर्ड हो और आपकी स्किन ग्लो करे। बहुत सरल सा काम आप ये कर सकते हैं कि अपने हाथों को अच्छी तरह से क्लीन कर लें और रात्रि में सोने से पहले हल्की हल्की टैपिंग हम अपने फेस पर करें, यानी इस प्रकार से पूरे चेहरे पर टैपिंग करें। इससे ऊर्जा का संचार अपवर्ड होता है और आप देखेंगे कि आपका चेहरा भी ग्लो करने लगेगा। अ, वैसे तो अगर पुराने दिनों की बात करें तो अक्सर स्कूल में हमारे साथ ऐसा नैसर्गिक रूप में हो जाया करता था, नेचुरली हो जाया करता था, पर अब तो वो भी नहीं होता। अच्छी बात है नहीं होता, लेकिन इसका अर्थ ये नहीं है कि हम अपनी त्वचा को एक्सरसाइज ना दें, अपनी स्किन को एक्सरसाइज ना दें। तो ये तो हुआ पहला काम जो करके आप अपने ब्लड के सर्कुलेशन को अपवर्ड कर सकते हैं। दूसरा काम, आप सांस को भरेंगे और मुंह में फुला करके थोड़ी देर रोक लेंगे, और उसमें भी अगर आप जीभ का पाइप बना के सांस ले सकते हैं तो बहुत अच्छा, यानी कि सांस भरा, गालों में भर लिया, जिससे ब्लड का सर्कुलेशन अपवर्ड होगा, चेहरे पर ग्लो आ जाएगा। बहुत सरल सा अभ्यास है, बहुत इजी प्रैक्टिस है और आप इजीली इसे कर सकते हैं। तीसरा काम ये करेंगे कि आप अपने स्किन को स्क्रब करने के लिए, एक्सफोलिएट करने के लिए केमिकल बेस्ड स्क्रब की जगह प्रयोग करेंगे टैमरिंड यानी इमली। सुनकर के आश्चर्य तो हुआ होगा। हम उस महान संस्कृति से आते हैं, उस महान परंपरा से आते हैं जहाँ हमारे एंसेस्टर्स को, हमारे पुरखों को ये पता था कि हमें क्या भोजन में देना चाहिए और क्या नहीं। अगर अपने बचपन की बात करें हम, तो हमें याद है जब हम विद्यालय में पढ़ते थे, स्कूल में पढ़ते थे, तो हमारे स्कूल के बाहर कोई भी पैक्ड चीज़ें नहीं मिलती थी। जो वेंडर्स सड़क पर खड़े रहते हैं वो मूली देते थे, वो बेर देते थे और वो इमली देते थे। और दो रुपये में पूरा दोना भर के इमली आती थी और उस इमली को चाटते चाटते घर जाते थे, क्योंकि हम जानते थे, हमारे पुरखे जानते थे कि इमली विटामिन्स और मिनरल से भरपूर होती है। वो ये जानते थे कि विशेष रूप से विटामिन सी इमली में इतनी मात्रा में होता है जो आपकी त्वचा को दमका सकता है और टीनेजर्स को उसकी बहुत बहुत आवश्यकता होती है। इसलिए हमारे स्कूल्स के बाहर ये मिला करता था, पर समय ने उसको परिवर्तित कर दिया और अब हमें डब्बा बंद फूड मिलता है स्कूल के बाहर भी और अंदर भी, which is very very unfortunate. इमली, चाहे हम नॉर्थ नॉर्थ इंडिया की बात करें, साउथ इंडिया की बात करें या भारत के किसी भी पार्ट की बात करें, इमली टैमरिंड हमारे डाइट का एक बहुत विशेष पार्ट है। कैसे आप इमली का प्रयोग करेंगे? इमली का सेवन तो करेंगे ही करेंगे क्योंकि वो विटामिन सी होता है। साथ में आप थोड़ा सा इमली का पेस्ट लेंगे, वो बाज़ार से जो पेस्ट आता है वो नहीं, आप ऑर्गेनिक इमली, रियल इमली लीजिए, उसको थोड़ी देर के लिए गर्म पानी में सोक कर लीजिए, ऐसे निचोड़ेंगे तो उसका पल्प निकल आएगा। उसको लेकर के और उससे अपने चेहरे पर, जैसे आप स्क्रबर लेकर के या स्क्रब लेकर के मसाज करते हैं, उससे पूरा मसाज करेंगे। दस मिनट तक मसाज करेंगे, पाँच मिनट उसे लगा रहने देंगे और मुंह धो लेंगे। इतना सा काम आपकी त्वचा को नेचुरल स्क्रब देगा, कोई केमिकल आपको इस्तेमाल नहीं करना पड़ेगा, आपकी त्वचा दमकने लगेगी। पानी खूब पिएंगे, जितना हो सके रॉ फूड लेंगे और हमारा कार्यक्रम नियमित रूप से देखते रहेंगे।
Presenting Zee News app available on Google Play and App Store. Download it now.